हेलो बच्चों, मैं Shashank आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashank Study Circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं class 10 की एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम K.c Sinha जो आपका चलता है class 10 में, इसका एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर 21 से 25 तक का solution इस वीडियो में करेंगे। सो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और चलिए चलते हैं वीडियो में। यदि आपने इसकी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है सारे वीडियो की, सारे वीडियो आपको वहां देखने को मिल जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन में किस कहता है कि एक भिन्न का हर जो है अंश से तीन अधिक है, यदि अंश एवं हर दोनों में क्या है तीन जोड़ा जाता है तो क्या है कि और जोड़ा जाए तो नए एवं मूल भिन्न का जो अंतर है नौ बटा अट्ठासी होता है, तो क्या है मूल भिन्न ज्ञात करें। ठीक है, तो लिखेंगे कि माना जो है अंश, क्योंकि ऐसा ही क्वेश्चन आप बार बार बना रहे हैं, माना अंश बराबर एक्स है और हर जो है वो क्या है अंश से तीन अधिक है। ठीक है, तो प्रश्न से सॉरी भिन्न हो जाएगा, तो भिन्न क्या हो जाता है अंश बटा हर, यानी एक्स बटा एक्स प्लस तीन। प्रश्न से कहता है, कहता है कि यदि क्या है कि दोनों में क्या है जो है तीन जोड़ा जाता है, यानी अंश में भी तीन जोड़ते हैं और हर में भी तीन जोड़ते हैं, तो तीन तीन छः हो जाएगा। और जो पुराना भिन्न है, ठीक है, पुराना भिन्न क्या है एक्स बटा एक्स प्लस तीन है, इन दोनों का जो अंतर है वो है नौ बटा अट्ठासी है। ठीक है, तो इसको क्या करना है आपको अब हल करना है। प्रश्न का काम खत्म, प्रश्न का सारा काम तो हो गया। चलिए दोनों का एलसीएम लेंगे तो एक्स प्लस सिक्स है, एक्स प्लस तीन हो जाएगा यहाँ पर। देखिए x plus six, x plus six खत्म, एक्स प्लस तीन, एक्स प्लस तीन ऊपर भी है तो एक्स प्लस तीन का whole square minus x plus तीन से एक्स प्लस तीन खत्म, तो x into x plus six हो जाएगा बराबर नौ बटा अट्ठासी। देखिए एक्स प्लस यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो हो जाएगा a square plus two a b, two a b, two into x into three यानी six x plus nine minus x square minus six x बटा x square plus six x plus three x plus अठारह बराबर नौ बटा अट्ठासी। देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर खत्म, सिक्स एक्स से सिक्स एक्स खत्म। ठीक है, और चलिए और यहाँ देखिए तो नौ से नौ भी खत्म हो जाता है, तो बच जाता है यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस अठारह और अट्ठासी को इधर ले आते हैं तो अट्ठासी घट जाएगा तो जीरो, तो हो जाएगा x square plus nine x minus सत्तर बराबर जीरो। अब सत्तर एकम सत्तर, तो नौ को ऐसा तोड़ना है कि गुना करें तो सत्तर और जोड़े घटाएं तो आ जाता है आपका नौ आना चाहिए। तो चलिए अब उसको तोड़ते हैं। तो इसके हिसाब से अगर हम देखें तो चौदह पच्चीस सत्तर, चौदह में से पाँच गया नौ, तो एक्स स्क्वायर प्लस चौदह एक्स माइनस पाँच एक्स माइनस सत्तर बराबर जीरो। ठीक है, यहाँ हो जाएगा एक्स इंटू एक्स प्लस चौदह, यहाँ पाँच कॉमन लेते हैं तो एक्स प्लस चौदह बराबर जीरो, यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस पाँच और एक्स प्लस चौदह बराबर, देखिए जीरो के बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स बराबर पाँच और ये हो जाएगा एक्स बराबर माइनस चौदह। हम जानते हैं कि जो भिन्न जो होता है वो होता है यानी धनात्मक, यानी यहाँ लिखेंगे कि अंश क्या होगा, अंश प्राकृत संख्या है, अंश क्या है, प्राकृत संख्या है, इसीलिए x का मान कितना, पाँच, x का मान पाँच हो जाएगा। तो इसीलिए भिन्न, भिन्न हमने कितना माना था, x बटा x प्लस तीन, मतलब x का मान पाँच, अब पाँच तीन आठ, तो हमारा पाँच बटा आठ हो गया आंसर। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस को। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस कहता है कि एक भिन्न का जो अंश है हर से क्या है, तीन कम है, ठीक है। यदि अंश हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो नए भिन्न एवं मूल भिन्न का योग जो है उनतीस बटा बीस होता है, तो भिन्न ज्ञात करना है। बिल्कुल सेम टाइप का प्रश्न है। तो अंश यानी माना अंश बराबर x माइनस तीन, क्योंकि अंश जो है हर से क्या है, तीन कम है, तो पहले हमको या आप ऐसे लिख सकते हैं हर बराबर x अंश बराबर x माइनस तीन, दोनों लिखिए, कोई दिक्कत क्या है इससे नहीं है। तो इसीलिए भिन्न भिन्न हो जाता है अंश बटा हर यानी x माइनस तीन बटा एक्स। चलिए प्रश्न से, प्रश्न से कहता है कि यदि क्या है दोनों में दो जोड़ा जाता है x माइनस तीन प्लस दो बटा एक्स प्लस दो, और जो कहता है पुराना जो भिन्न है, ठीक है, इन दोनों का जो योग है वो उनतीस बटा बीस है, ठीक है। ध्यान दीजिए, यहाँ थोड़ा सुधार लीजिएगा, यहाँ पर गलती से x बटा x माइनस तीन लिखा गया था, ठीक है, तो इसको सुधार लीजिएगा तो यहाँ हो जाएगा x माइनस तीन बटा एक्स, क्योंकि भिन्न है हमारा x माइनस तीन बटा एक्स, ठीक है। चलिए अब देखिए बनाते इसको एलसीएम लेंगे x प्लस दो इंटू एक्स, ठीक है। देखिए x प्लस दो से x प्लस दो खत्म, तो x बचेगा यहाँ, तो घट के x माइनस वन आएगा, x minus one into x जाएगा, प्लस x से x खत्म, x प्लस टू ऊपर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी x प्लस दो बराबर उनतीस बटा बीस। चल हो जाएगा तो हो जाएगा x square minus x plus यहाँ हो जाएगा देखिए x square minus three x और उसके बाद हो जाएगा minus three minus three x अब plus two x minus six बटा x square plus two x बराबर उनतीस बटा बीस। अब देखिए किसी से कोई कर तो नहीं रहा है, चलिए एक तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, देखिए तीन एक चार, चार में से दो गया तो minus two x minus six, और देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन साथ में कर देते, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा बीस बराबर उनतीस into x square plus two x हो जाएगा, हो जाएगा। चलिए बिदुनी चालीस एक्स स्क्वायर माइनस चालीस एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर उनतीस एक्स स्क्वायर प्लस अंठावन एक्स, ठीक है। चलिए चालीस एक्स स्क्वायर माइनस चालीस एक्स माइनस एक सौ बीस, इस सबको इधर ले आइए तो माइनस उनतीस एक्स स्क्वायर माइनस अंठावन एक्स बराबर जीरो।
ठीक है, तो चालीस में से उनतीस गया तो बच जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस अंठानवे एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। अब देखिए एक सौ बीस एक सौ इससे मल्टीप्लाई कीजिएगा तो तेरह सौ बीस आएगा। ठीक है, तेरह सौ बीस को यदि आप तोड़िएगा तो देखिए इस प्रकार आएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस एक सौ दस एक्स प्लस बारह एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। क्योंकि देखिए इन दोनों को गुना कीजिएगा तो तेरह सौ बीस आएगा, और एक सौ दस एक सौ बारह घटाएगा तो अंठानवे आएगा, गुना कीजिएगा तो तेरह सौ बीस आएगा, तो यही लेने में हमको फ़ायदा है। अब देखिए इसमें से अगर हम ग्यारह एक्स कॉमन लेते हैं तो यहाँ बच जाएगा एक्स माइनस दस प्लस बारह कॉमन लेते हैं तो एक्स माइनस दस बराबर जीरो। यहाँ हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस बारह, यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस दस बराबर जीरो। यदि हम इसको जीरो के बराबर में करें और इसको भी जीरो के बराबर में करें तो इधर हो जाएगा एक्स बराबर माइनस बारह बटे ग्यारह, इधर हो जाएगा एक्स बराबर दस। हम जानते हैं कि अंश जो होगा वो धनात्मक पूर्णांक होगा। क्या होगा? अंश धनात्मक पूर्णांक होगा। अब अंश जो है धनात्मक पूर्णांक होगा तो इसीलिए x बराबर दस, क्योंकि ये तो धनात्मक पूर्णांक के रूप में ये ऋणात्मक है, तो इसीलिए भिन्न, क्योंकि हमने भिन्न को माना है कितना, x माइनस तीन बटा एक्स, तो x माइनस तीन मतलब दस में से तीन गया, सात बटा एक्स का मान दस, तो सात बटा दस। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस को। आप वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है कि एक भिन्न का जो अंश है हर से दो कम है, एक भिन्न का जो अंश है हर से दो कम है, तो माना पहले हर मान लेते हैं, माना हर बराबर एक्स और जो अंश है वो बराबर एक्स माइनस टू है, तो भिन्न कितना हो जाएगा बउआ, अंश बटा हर। ठीक है, चलिए तो प्रश्न से कहता है कि यदि क्या है कि दोनों में एक जोड़ा जाए, तो दोनों में एक जोड़ दिए, तो कहता है जो पुराना वाला जो है आपका भिन्न, उन दोनों का यदि योग करने पर आता है उन्नीस बटा पंद्रह, ठीक है, उन्नीस बटा पंद्रह आता है। तो चलिए इसको देख लें तो हो जाएगा एक्स माइनस वन बटा x plus one plus x minus two बटा एक्स बराबर उन्नीस बटा पंद्रह। चलिए इसको कर लेते हैं एलसीएम, तो x plus one into x यहाँ हो जाएगा x minus one into x plus x minus two into x plus one बराबर उन्नीस बटा पंद्रह। ठीक है, इतना तो आप समझ ही गए हम कैसे हो गया। यहाँ गुना करें तो हो जाएगा x square minus x plus x square और हो जाएगा plus x minus two x minus two बटा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर उन्नीस बटा पंद्रह। यहाँ देखिए हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ये देखिए एक्स एक्स खत्म, तो यहाँ हो जाएगा minus two x minus two बटा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर उन्नीस बटा पंद्रह। चलिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह into two x square minus two x minus two बराबर उन्नीस into x square plus x. यहाँ हो जाएगा पंद्रह दूनी तीस एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स माइनस तीस, इधर हो जाएगा माइनस उन्नीस एक्स स्क्वायर माइनस उन्नीस एक्स। चलिए तीस में से उन्नीस गया तो बच गया ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस उनचास एक्स माइनस तीस बराबर जीरो। चलिए तीन सौ तीस, तीन सौ तीस को यदि हम यहाँ करें तो ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस पचपन x plus six x minus तीस बराबर जीरो हो जाएगा ना। अब देखिए कैसे किए, तीन सौ तीस को यदि हम तोड़ें तो दो बार में एक सौ पैंसठ, तीन बार में पचपन, अब देखिए पचपन और छः हो गया ना, पचपन में से छः गया आपका आ गया ग्यारह एक्स कॉमन ले तो हो जाएगा एक्स माइनस पाँच प्लस छः कॉमन ले तो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो। यहाँ हो जाएगा देखिए ग्यारह एक्स प्लस छः, इधर हो जाएगा एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो। देखिए अब सबको क्या है, जीरो के बराबर हमको करना है तो ग्यारह एक्स प्लस छः बराबर जीरो, इधर हो जाएगा एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो तो हो जाएगा एक्स बराबर पाँच, यहाँ हो जाएगा एक्स बराबर माइनस छः बटा ग्यारह। अब देखिए हमको तो क्या है कि हम जानते हैं कि जो अंश होगा वो धनात्मक पूर्णांक होगा, क्या होगा, अंश धनात्मक पूर्णांक होगा। अब अंश को धनात्मक पूर्णांक होगा तो जब धनात्मक पूर्णांक है तो यहाँ तो ये देखिए भिन्न के रूप में है ना, तो ये तो कंफर्म है कि होगा नहीं, इसीलिए x बराबर हो जाएगा पाँच, तो इसीलिए भिन्न, तो भिन्न को हमने कितना माना है x माइनस टू बटा एक्स, एक्स माइनस दो यानी तीन, पाँच में से दो गया तो तीन, एक्स का मान पाँच यानी तीन बटा पाँच। ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर। आई होप वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस में। क्वेश्चन नंबर चौबीस कहता है किसी समकोण त्रिभुज, ठीक है, समकोण त्रिभुज की बात की गई है, तो चलिए एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं, इसका नाम भी हम ले लेते हैं ए बी सी, समकोण त्रिभुज की एक भुजा समकोण। कहता है कि इसकी जो सबसे लघुत्तम भुजा, तो लघुत्तम भुजा इसको मान लेते हैं एक्स, कहता है जो कर्ण है वो दुगने से छः है, यानी इसके दुगने से छः है, और इसके यानी कर्ण से दो मी दो सेंटीमीटर का मतलब two x plus four centimetre, ठीक है, ये है। चलिए तो हो गया, हमको पता चल गया। अब कहता है कि बारी बारी से सभी भुजाओं को ज्ञात करना है, ठीक है, मान, तो लिखेंगे कि माना समकोण त्रिभुज, ठीक है, माना समकोण त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा, सबसे छोटी भुजा जिसका नाम क्या है वो BC है, BC बराबर एक सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसकी कर्ण, कर्ण बराबर कितना है, कर्ण जिसका है AC, AC का मान कितना है टू एक्स प्लस छः सेंटीमीटर। और जो है तीसरी भुजा, समकोण त्रिभुज की क्या तीसरी भुजा मतलब ए बी, ए बी का मान क्या, इससे दो सेंटीमीटर कम यानी टू एक्स प्लस चार सेंटीमीटर, ठीक है। तो प्रश्न से हम पाइथागोरस प्रमेय तो पढ़े बउआ, पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, यानी सबसे पहले त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है बउआ कि ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, यानी कर्ण का जो मान होता है बाकी दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ठीक है, चलिए ए सी, ए सी का मान कितना है बउआ, टू एक्स प्लस छः सेंटीमीटर इसका स्क्वायर है। ए बी, ए बी का मान टू एक्स प्लस चार है और बी सी का मान एक्स है। चलिए तो इसका देख लेंगे तो हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर प्लस छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस एक्स प्लस छत्तीस बराबर इसका देख लेंगे तो हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर प्लस दो चौके आठ, आठ दूनी सोलह एक्स प्लस सोलह प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इससे ये खत्म, क्योंकि इधर लाएंगे तो कट जाएगा। अब सभी को एक काम करते हैं, या तो उधर ही लेके चले जाते हैं, अच्छा रहेगा। तो सोलह एक्स प्लस सोलह प्लस एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो। ठीक है, अब चलिए ध्यान दीजिए, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स माइनस बीस बराबर जीरो। अब देखिए एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा दस दूनी बीस और दस में से दो गया आठ, यानी माइनस दस x plus two x minus बीस बराबर यहाँ पर हो जाएगा जीरो। तो एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस दस, यहाँ प्लस टू कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस दस बराबर जीरो। यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस दो इंटू एक्स माइनस दस बराबर जीरो। तो यहाँ हो जाएगा जीरो के बराबर करेंगे तो एक्स बराबर माइनस दो और एक्स बराबर दस। अब देखिए कभी भी क्या है, समकोण त्रिभुज की कई भुजा का मान माइनस में सुने हैं तो नहीं, तो हो गई यहाँ आप लिखेंगे भुजाएं क्या होगी, धनात्मक होगी। क्या होगी, भुजाएं धनात्मक होगी। अब भुजाएं धनात्मक होगी तो इसीलिए सबसे छोटी भुजा जिसका मान था बी सी बराबर एक्स बराबर हो जाएगा दस सेंटीमीटर, वहीं कर्ण जिसका मान माने थे एक्स बराबर टू एक्स प्लस छः यानी दस दूनी बीस, बीस छक बीस छः छब्बीस सेंटीमीटर। और सबसे छोटी भुजा यानी ए बी जिसका मान था टू एक्स प्लस चार सेंटीमीटर, मतलब दूनी दस दूनी बीस, बीस चार चौबीस सेंटीमीटर। यही आपका आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर चौबीस का आंसर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं, जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। बाकी फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। कहता है कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग, ठीक है, वर्ग की बात की गई है तो सबसे पहले भुजा तो दिया नहीं है, वही हमको ज्ञात करना है। तो लिखेंगे दो वर्ग है, तो माना बड़े वर्ग की भुजा, माना बड़े वर्ग की जो भुजा है वो बराबर एक सेंटीमीटर, ये सॉरी एक मीटर में दिया गया, देखिए ये भी मीटर में है। छोटे वर्ग की भुजा, छोटे वर्ग की भुजा बराबर बाई मीटर, क्योंकि देखिए बाई एक्स बाई अलग अलग लेने का, क्योंकि दोनों वर्ग में यहाँ पे क्या कोई संबंध बता रहा है, नहीं बता रहा है। तो चलिए प्रश्न से देखते हैं।
कहता है इनके क्षेत्रफलों का योग, तो हमको पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का स्क्वायर, होता है ना। तो बड़े वर्ग का भुजा क्या है वो एक्स का स्क्वायर, ठीक है। और कहता है यहाँ पे कि छोटे वर्ग यानी बाई का स्क्वायर, इन दोनों का जो योग है वो 640 है, यानी समीकरण एक। पुनः कहता है वर्ग की परिमिति की बात की गई है, वर्ग की परिमिति बराबर क्या फॉर्मूला आता है वो चार गुने भुजा होता है ना। तो चलिए इसकी बात की चार गुने भुजा यानी चार एक्स और उधर हो जाएगा चार बाई, इन दोनों का जो अंतर है वो है चौंसठ, सॉरी सोलह है, नहीं चौंसठ नहीं है ना, हाँ चौंसठ है, चौंसठ मीटर। चलिए चार कॉमन लेते हो जाएगा एक्स माइनस बाई बराबर चौंसठ, सोलह चौके चौंसठ यानी एक्स माइनस बाई बराबर सोलह। अब एक्स बराबर या बाई बराबर ले सकते हैं या बाई बराबर ले, एक्स माइनस सोलह बराबर बाई, ये हो गया समीकरण दो, यानी स्पेशल एक बाई का मान आ गया। अब इस क्या करेंगे कि बाई के मान को समीकरण एक में रख के एक्स का मान निकाल लेंगे और बाई का मान फिर निकल जाएगा। तो यहाँ लिखते हैं कि समीकरण एक में, समीकरण एक में y का मान देने पर, समीकरण एक में क्या y का मान देने पर, समीकरण एक क्या है x square minus y square बराबर छः सौ चालीस। चलिए यहाँ पर रख लेते हैं x square minus x minus सोलह का स्क्वायर बराबर छः सौ चालीस, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए प्लस है, क्योंकि देखिए ऊपर प्लस है ना, यहाँ पर देखिए प्लस है, यहाँ पर माइनस गलती से लिखा गया था, तो ये प्लस है। अब इसको तोड़ते हैं तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर और minus two into x into सोलह प्लस दो सौ छप्पन बराबर छः सौ चालीस, ठीक है। X square plus x square minus बत्तीस एक्स, ठीक है, प्लस दो सौ छप्पन, छः सौ चालीस को इधर ले आएंगे बराबर जीरो, तो हो जाएगा यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर माइनस बत्तीस एक्स और माइनस दो सौ छप्पन, छः सौ चालीस में दो सौ छप्पन गया तो तीन सौ चौरासी बराबर जीरो, ठीक है। चलिए दो कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स माइनस एक सौ बानवे बराबर जीरो, दो चला जाएगा जीरो की तरफ तो जाके ख़त्म, तो बच जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स माइनस एक सौ बानवे बराबर जीरो। अब एक सौ बानवे को हम तोड़ते हैं, एक सौ बानवे को तोड़ेंगे तो दो बार में छियानवे, दो बार में अड़तालीस, दो बार में चौबीस, दो बार में बारह, दो बार में छः, दो बार में तीन। देखिए दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, सोलह दो दूनी चार, दूनी आठ, आठ, आठ तिया चौबीस, चौबीस आठ, देखिए चौबीस अठी बानवे, एक सौ बानवे, चौबीस में से आठ गया सोलह, आ गया बिल्कुल परफेक्ट। एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस एक्स प्लस आठ एक्स माइनस एक सौ बानवे बराबर जीरो।
एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस चौबीस, आठ कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस चौबीस बराबर जीरो, तो हो जाएगा यहाँ पर एक्स प्लस आठ एक्स माइनस चौबीस बराबर जीरो, तो एक्स बराबर हो गया माइनस आठ और एक्स बराबर हो जाएगा चौबीस। अब एक बात ध्यान दिए, वर्ग की भुजा क्या कभी ऋणात्मक होती है? नहीं, तो लिखेंगे वर्ग की भुजा धनात्मक होती है। क्या होती है? धनात्मक होती है, इसीलिए x बराबर हो जाएगा चौबीस, यानी हो गया बड़े वर्ग की भुजा, बड़े वर्ग की भुजा जिसको हमने माना x, x बराबर चौबीस सेंटीमीटर। तो इसीलिए हम लिखेंगे कि समीकरण, समीकरण दो में x का मान देने पर, क्या है समीकरण दो में x का मान देने पर, समीकरण दो क्या है जी हमारा, x माइनस सोलह बराबर बाई, ठीक है, यानी चौबीस माइनस सोलह बराबर बाई, इसीलिए बाई बराबर आठ, यानी हो गया छोटे वर्ग की भुजा, छोटे वर्ग की भुजा बराबर होता है, लिखा था मान बाई, तो यानी एक सेंटीमीटर यानी आठ सेंटीमीटर, तो हमारा दो आंसर हो गया, बड़े वर्ग की भुजा बराबर चौबीस सेंटीमीटर और छोटे वर्ग की भुजा बराबर बाई मतलब आठ सेंटीमीटर। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 21 से 25 तक का डिटेल सॉल्यूशन। यदि आपके कोई भी प्रश्न है तो आप हमें भेज सकते हैं seven three six eight double nine six three eight one WhatsApp number पे, ठीक है। और बाकी सब्जेक्ट की वीडियो की प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ से क्या है बाकी सारे क्लास टेन के सब्जेक्ट की वीडियो बिल्कुल मुफ्त में देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।